हेलो दोस्तो मैं शोक आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल ट्रांसपोर्ट अड़ा पर तो दोस्तो कैसे है आप दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मौनसुन के मोसम में याने की बारिस के मोसम में एक्सिडेंट से बचने के लिए क्या-क्या सावधानी आपको बरतनी चाहिए तो इस वीडियो में मैं ऐसी पांच सावधानी अब आपको बताऊँ जो कि आपको मौनसुन के मोसम में हादसों से बचाएगी तो दोस्तों मौनसुन देश के कई हिस्सों में दस्तक दे रहा है ऐसे में कार चलाने वालों के लिए हम कुछ खास टिप्स के बारे में आज बता रहे है बरसाथ के मोसम में कार चलाने वालों को इन चीजों का ध्यान रखना काफी जरूरी होता है और बरसाथ के मोसम में शानी का सामना नहीं करना पड़ेगा सबसे पहली बात है दोस्तों कि टायर की ग्रिप आपके सही होनी चाहिए यानि कि बरसात के मोसम में ड्राइविंग के वक्त बैलेंस बनाए रखना काफी मुश्किल होता है ऐसे में सडके गेली होती है तो कार फिसलने का खत्रा भी जादा रहता है और ब्रेक भी आसानी से नहीं लगते है ऐसे में अगर आपको घर से बाहर जाना पड़ रहा है तो पहले ही टायर की जो ग्रिप है उसकी जांच आप कर लीजिए कि वह ठेक है या नहीं है अगर टायर पुराने हो चुके है तो उन्हें आप बदलवा लेजिए दूसरा पॉइंट है दोस्तों की ब्रेक की जांच हंजी दोस्तों बरसाथ के मौसम में ब्रेक की जांच करवाना काफी जरूरी होता है बरसात के मोसम में सड़कों पर ब्रेक अन्य मोसम के मुकाबले से नहीं लगते है और अगर आप कार को ब्रेक लगा कर रोकते हैं तो वैं थोड़ी आगे जाकर रुकती है यानि कि दोस्तों बरसाथ के मोसम में ब्रेक सामान्य मोसम के मुकाबले ज्यादा टाइट होने चाहिए ताकि कार को जो तैय दूरी है उसी पर रोका जासके तीसरा पॉइंट है दोस्तों कार की सर्विस हंजी दोस्तो टाइम टाइम पर कार के सर्विस करवाते रहने से आपको जो है कार में आने वाली दिक्कतों के बारे में पता चलता रहता है और वेट ठीक होते रहती है बरसात के मौसम की शुरुवात हो चुकी है तो ऐसे में अब आप अपनी कार की सर्विस करवा ले जिए ताकि रास्ते में आपको कहीं भी लुकना ने पड़ जाए और बारिस के मौसम में कारों में ज़्यादा खराबी आने लगती है चोथा पॉइंट है दोस्तों की कार चलाते वक्त कंट्रोल रखे हंजी दोस्तों बरसात के मौसम में कार चलाते वक्त कंट्रोल रखना चाहिए इस मौसम में ज़्यादा तेजगती से गाड़ी चलाने से बचना चाहिए और किसी भी प्रकार की रेस नहीं लगानी चाहिए बरसाथ के मोसम में रास्ते खराब हो जाते हैं पानी भर्णे के वज़े से सड़कों पर गड़े जो है वो नजर नहीं आते और ऐसे में गाड़ी को नुकसान होने का खत्रा बना रहता है इसके लावा दोस्तों जो लास्ट पॉइंट है वो हम आपको बता देता हूँ कि जो जो जरूरी सामान है उन्हें आप अपने साथ रखना चाहिए बरसाथ के मोसम में कार के साथ आपको जरूरी ओजार और अन्या उपकर्ण को भी रखना चाहिए ये काफी ज़्यादा जरूरी होता है ऐसे में पानी के वज़े से कार अगर बंद होती है या कार बंद होने का खत्रा होता है दोस्तों तो अगर आपके पास ओजार होंगे तो छोटी मोटी दिक्कत के लिए आपको किसी मैकेनिक की बुलाने की जरूरत नहीं होगी आप खुद उस सिटुएशन को हैंडल कर पाएंगे तो दोस्तों अगर आप भी बारिस के मौसम में कार सिलाते है तो इन पांच टिप्स का आप ध्यान रखिए ये पांच सावधानिया बरते ताकि आप भी हादसों से बचे रहे दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी ये टिप्स आपको कैसे लगी वो आप मुझे कमेंट कर सकते है इसके अलावा कुछ और आप टिप्स देना चाहते है तो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते है साथ ही ऐसी और वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक यो फूर वोचिंग ट्रांसपोर्ट अड़ा